नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं देश में चर्चित यात्राओं के बारे में। यात्रा करने का एक इस समय जो वर्तमान समय में जो है एक दौर सा चल पड़ा है। एक तरफ राहुल जी bhart jodo yatra में लगे हुए हैं, जिसका 108वां दिन पूरा हो चुका है, और एक तरफ नीतीश कुमार जी ने ऐलान कर दिया है Bihar yatra पर निकलने के लिए, और वो भी 5 जनवरी से। सबसे पहले अगर हम यात्रा की बात करें तो सबसे पहले गांधी जी के द्वारा 12 मार्च 1930 को यात्रा करी गई थी, और वो यात्रा थी दांडी यात्रा। आप सभी को याद होगा कि साबरमती आश्रम से लेकर डांडी तक उन्होंने मार्च किया था, पैदल चले थे। और वो इसलिए पैदल चले थे क्योंकि अंग्रेज़ों के खिलाफ नमक कर के विरुद्ध, जो नमक के ऊपर कर लगाया गया था उसके विरुद्ध ये कदम गांधी जी ने उठाया था। गांधी जी अपने 12 स्वयंसेवक के साथ चले थे और धीरे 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 पूरा देश उनके साथ जुड़ता चला गया था। ये तो आपको याद ही होगा। उस वक्त गांधी जी ने 390 किलोमीटर की पैदल यात्रा करी थी, पैदल यात्रा करी थी और धीरे धीरे पूरा जो देश है वो जुड़ता चला गया था। वही क्रम जो है आज के वर्तमान समय में चल रहा है। शुरुआत bhart jodo yatra से हुई। bhart jodo yatra आपने सुनी तो होगी। यात्रा का आरंभ 7 सितंबर 2022 को राहुल जी के द्वारा हो चुकी है। कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक जाने का इरादा है। 3570 किलोमीटर की ये पूरी यात्रा है और इनका मानना है कि इस यात्रा से भेदभाव, लोगों के बीच की दूरी को हम ख़त्म कर देंगे। हम उनके बीच में जाके ये पूछेंगे कि सरकार की नीतियाँ कैसी है, सरकार से और क्या अपेक्षा है, सरकार से और वो क्या चाहती है, सरकार की पॉलिसी क्या है। वो इस यात्रा में 12 राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेश को कवर करने वाले हैं, जो कि काफ़ी हद तक पूरा भी हो चुका है। अभी वो दिल्ली, वर्तमान में हरियाणा में उनकी यात्रा पहुंच चुकी है। लेकिन इसी बीच एक नई खबर आती है, वो ये आती है कि अब नीतीश कुमार जी भी निकलेंगे यात्रा के ऊपर, Bihar yatra के ऊपर। अगर हम बात करते हैं नीतीश कुमार जी की, तो इस वर्ष अगर कोई नेता सबसे अधिक चर्चा में रहा तो वो रहे नीतीश कुमार जी। वो क्यों? क्योंकि सबसे पहले उन्होंने एनडीए का दामन छोड़ा और फिर पुरानी पार्टी के साथ उन्होंने अपना नाता जोड़ा। फिर उन्होंने पुरानी पार्टी के साथ नाता जोड़ने के बाद कुछ समय के बाद उन्होंने एक घोषणा कर थी 10 लाख नौकरी की, जो कि अभी इंफॉर्मेशन नहीं है।
और अब बात आई बिहार यात्रा की। उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो 5 जनवरी को 2023 को अपनी बिहार यात्रा पर निकलेंगे। ऐसी बात नहीं है कि ये उनकी पहली यात्रा है। बिहार में उन्होंने कुल चौदह इनकी जो ये मिला के चौदहवीं यात्रा होगी। इन यात्रा की शुरुआत की अगर हम बात करें तो 2005 के विधानसभा चुनाव से पहले इन्होंने न्याय यात्रा निकाली थी और उस यात्रा का उद्देश्य था कि भारी बहुमतों से लोग हमें जिताएं और ये सपना उनका पूरा भी हो गया। उन्होंने न्याय यात्रा जब शुरू करी 2005 में, उस यात्रा के ख़त्म होने के बाद नीतीश कुमार को भारी बहुमतों से विजय हुए और उनको मुख्यमंत्री की सीट मिली। अब बात करें, यही मोटिव उनका है कि 2024 को चुनाव को लेकर भी, और इसीलिए उन्होंने बिहार यात्रा का शुभारंभ करने का इरादा बना लिया है। शुरुआत वो पश्चिमी चंपारण जिले से करने वाले हैं। आगे की जानकारी उनके अधिकारियों के द्वारा दी जाएगी। अभी इतना ऐलान हो चुका है कि 5 जनवरी से जो यात्रा है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा आरंभ कर दी जाएगी और इस यात्रा का भी मेन उद्देश्य यही है, लोगों से पूछा जाएगा शराबबंदी के ऊपर क्या कानून जो बनाया है, जो किया है, क्या वो सही है या गलत है या कुछ और सुधार करने की ज़रूरत है। जो योजनाएं चल रही है बिहार सरकार की तरफ से, उस योजनाओं को कैसे और बढ़िया कर सकते हैं और क्या कमी है, ये पूछेंगे नीतीश कुमार जी। ये जानना चाहते हैं कि बिहार की जनता किसके पक्ष में है, एनडीए के कि नीतीश कुमार जी के। क्योंकि बात करें वर्तमान चुनाव जो हुए थे बिहार में, तो एनडीए ने अपनी बढ़त जो है वो बढ़ा ली थी। अब इसी को देखते हुए वो नब्ज टटोलने जा रहे हैं कि बिहार की जनता का मूड है किस तरफ 2024 में। और bhart jodo yatra भी इसी कारण से आरंभ हो रही हुई है कि वो जानना चाहते हैं कि बिहार जो भारत की जनता है वो किस तरफ रुख है उनका। 2024 में राहुल जी का इरादा है कि हमारी पार्टी विजय होगी और नीतीश कुमार जी ने अपना इधर से बिगुल बजा दिया है बिहार यात्रा शुरू करके। अब आने वाले दिनों में ही पता चलेगा ये यात्रा कितनी सफल रही। 2024 के चुनाव में ही वो पता चल पाएगा। धन्यवाद।